सहायक खजांची थानाचेत्र के सुभास नगर में एक घर से दस्वी के छात्र का सव बरामत हुआ है गटना के संबन में बताया जाता है कि मिर्तक छात्र पड़िहारी रानिगंस थाना का रहने वाला था और पूर्णिया में सेंट जेवियर्स स्कूल में परहाई करता था रात्री में उसका भाई नहीं था सुबर वापस आने के बाद फंदे से जोलता हुआ सव बरामत हुआ है वहीं कमरे में सिग्रेट गांजा का कई टुकरा था जो मामले को संदिक्द बता रहा है फिलाल पुलीस ने सब को पोश्ट माडम करा कर परीजन को सौब दिया है और अनुसंधान में जुट गई है पूर्णिया से सिटी हल्चल नियूज के लिए सरोज कुमर की रिपोर्ट उसका बड़ा भाई रात में उहां से चला अपने मामा के यहां रो गया तो देखा मेरा भाई फाउन भी किया फाउन से नहीं उठाया इसके बार वो केवारी में हलका ठोकर दिया उस पर भी नहीं जगा तब केवारी में धका दिया केवारी फर्षी खुल गया तो देखता है कि फश्री लटका हुआ है लेकिन उसका पईर में मठी लगा हुआ है घर में गाजा और शिक्रेट में गाजा भड़ा हुआ पड़ा हुआ है माज़ी बड़ा हुआ है यहीं कहानि है जो जो छक में जो कि लगा हुआ राता है उसे में लटका हुआ था रही है कि वह ससाइट करेंगी है या कि को हज़ते हैं अब ही तो प्श्ट-मात्रम से हम नहीं बोल सकते हैं पोस्ट-मात्रम रिपोर्ट आने के बाद बोलेंगे लेकिन हमको लगता है कि कोई हत्याट्याद्या है चाहा वो दुस्मनी से हो या चाहा जिस्चिव लेकिन क्या ड्या है में माकार माली की सामुई क्या नाम है मिर्तक का नाम है अभी जीद कुमार इतना उमर है उमका 18 साल दस्मा क्लास में वो पढ़ता है परिहारी रंडी ठना यहां पर कहां पर इपना हुआ यहां शुभास नगर में सकूल है उसी स्कूल में पजाता था है अब क्या नाम है क्या नाम नभीन कुमार जहां हम बड़े चाचा है उनका अगर आप लेप्टोप लेने की सोच रहे है तो इस्टार कम्प्यूटर चले आए और सबसे कम कीमत पर अच्छे लेप्टोप को अपना बनाए स्टार कम्प्यूटर